Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा केबल knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है, ये देखिए, और बैक साइड से इस तरह से दिखता है। तो इसे बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो सेवन के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा होंगे और ये जो डिज़ाइन है टोटल टू रो का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर एटीन फंदे लिए हैं, फोर्टीन फंदे सेवन के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा होंगे। साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए टू फंदे स्टिच के होंगे और बेस देने के लिए टू रो उल्टे फंदों के साथ निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और फाउंडेशन रो है। ये रो सिर्फ आपने एक ही बार बनानी है। जब इस पैटर्न को स्टार्ट करेंगे तो देखिए फर्स्ट रो और foundation row right side S T slip करेंगे और इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। एस स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। फर्स्ट फाउंडेशन रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फर्स्ट रो है और रॉन्ग साइड है। इस रो से हमारा मेन पैटर्न स्टार्ट करेंगे। First row wrong side, slip stitch, धागा पीछे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करके, वन टू वन, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू वन। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, एक फंदा उल्टा बनाया, दो बार धागा रैप करके, तीन फंदे उल्टे, टू थ्री, फिर से एक फंदा उल्टा, दो बार धागा रैप करके। ये सेवन फंदों का पैटर्न है। देखिए टू फोर सिक्स सेवन, फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करके, वन टू वन, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करके। यहाँ पर हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में हमारे पास तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, वन टू एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। सेकंड और राइट साइड एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे करेंगे। अब दो फंदे, ये देखिए इनको ऐसे उतार लेंगे, अनरैप कर लेंगे, इसको लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट। ये देखिए इस तरफ को बैक लूप से पहले सेकंड फंदा आगे लाएंगे और फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधा बुनेंगे। वन टू, एक फंदा उल्टा, ये सेंटर का फंदा है। फिर से दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट इस तरफ को, पीछे का सेकंड फंदा आगे लाएंगे और आगे वाला फर्स्ट फंदा बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधा बुनेंगे। वन टू, ये देखिए यहाँ पर हमने दो Fande उल्टे बनाए, दो Fande राइट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, एक फंदा उल्टा, दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए सीधे बुने। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए दो Fande उल्टे, वन टू, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा आगे लाएंगे, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधा बुनेंगे। वन टू, सेंटर का एक फंदा उल्टा। अब दो Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से पीछे का फंदा आगे लाएंगे और आगे वाला फंदा बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे और दोनों Fande सीधा बुन लेंगे। वन टू, ये देखिए यहाँ पर हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में दो Fande उल्टे, वन टू, ऐसे सीधा बना लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row wrong side, as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो Fande सीधे, वन टू, धागा आगे, एक फंदा दो बार धागा रैप करके बनाएंगे, वन टू वन, तीन Fande उल्टे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू वन। ये देखिए यहाँ पर हमने दो Fande सीधे बुने, एक फंदा दो बार धागा रैप करके बनाया, तीन Fande उल्टे, फिर से दो बार धागा रैप किया, फिर से दो Fande सीधे, एक फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू वन, तीन Fande उल्टे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू वन, लास्ट में दो Fande सीधे, वन टू, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे।
सेकंड और राइट साइड एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, twist to left, back loop से आगे लाएंगे एक फंदा, फ्रंट लूप से एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधा बना लेंगे। वन टू, एक फंदा उल्टा, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधा बुन लेंगे। वन टू, ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से एक फंदा आगे लाएंगे, फ्रंट लूप से एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा उल्टा, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे और सीधा बना लेंगे। वन टू, लास्ट में दो फंदे उल्टे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न हमने सेकंड रो कंप्लीट कर ली है। ऐसे ही बार बार इसकी टू रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। तो फ्रेंड आप इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.